सभी को राम राम, yuvika mushroom पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस video में हम बात करेंगे कि जो हमारे mushroom packing punnet हैं और जो सीलिंग फिल्म वो जो होती है हमारी, वो कितने टाइप की होती है और अगर आपकी सीलिंग फिल्म सही नहीं है तो उसकी वजह से आपको कौन सी दिक्कतें आ सकती हैं और पनेट का जो है क्या रेट पड़ता है और हमारा एक किलो मशरूम की पैकिंग में लगभग क्या कॉस्ट आती है। आइए चलिए इस video में आगे चलकर देखते हैं। भाइयों, जैसा कि आपको video में दिख रहा है, ये हमारे पैकिंग पनेट रखे हुए हैं, ये आपको दिख रहा होगा। <clears throat> ये हमने ये अप्रोक्स नब्बे किलो के आसपास हमारे पैकिंग पनेट हैं जो हमने स्टॉक अभी रखा हुआ है, जो इतना ही बचा है हमारे पास, बाकी का सीज़न में लग गया था। तो दोस्तों आइए हम पहले तो आपको पनेट का वेट और जो है इनकी कैलकुलेशन बताते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं, ये एक वेगिंग स्केल है और इसके ऊपर ये आपका दस ग्राम एक पनेट में वेट दिखा रहा है। जैसे अगर हम दो डाल देंगे तो ये पच्चीस ग्राम दिखा रहा है। इसका रीज़न ये है कि ये हमारा पचास किलो वाला जो है वेइंग स्केल है, तो इस स्केल में एक दो ग्राम का डिफरेंस हो जाता है। इसीलिए अगर मैं उठा दूं इसे तो आपको दिख रहा होगा ये पंद्रह ग्राम दिखा रहा है। तो दोस्तों जब मैंने छोटे कांटे पे इसका वेट करा तो उसमें लगभग तेरह ग्राम के करीब इसमें वेट बैठा एक पनेट में। इस तरह से ये जो हमारा अगर हम साढ़े बारह तेरह ग्राम वेट अगर लेके चलते हैं तो एक किलो में ये लगभग अस्सी पीस के आसपास पनेट चढ़ते हैं। और ये जो हमारा एक पैकेट है पनेट का, जो ये ऊपर आपको दिख रहा है, ये पाँच किलो का होता है। इसमें लगभग चार सौ पीस हमारे होते हैं। तो अस्सी पैकेट अगर हम अस्सी पनेट पर किलो के हिसाब से भी अगर बात करें तो एक सौ दस रुपये पर केजी इनकी कॉस्ट पड़ती है, तो लगभग बहत्तर तिहत्तर पैसे का एक पनेट हो जाता है। आइए दोस्तों अभी आपको मैं सीलिंग फिल्म का भी दिखाता हूँ। दोस्तों ये हमारे सीलिंग फिल्म की पेटी है, इसमें इस तरह से छः जो है पीस आते हैं। इसमें आपको कई तरह की क्वालिटी मिल जाएगी। ये जो आप देख रहे हैं ये दोस्तों एंटी फॉग है। एंटी फॉग का मतलब जो है मैं अभी आपको आगे बताता हूँ। आपको कुछ जो पीस हैं ये वैसे भी मिल जाते हैं, उनमें ये जो गत्ते की मोटाई होती है ये ज़्यादा होती है और ये जो पॉलीथीन है ये कम होती है।
वो आपको दो सौ ढाई सौ रुपये में भी मिल जाते हैं, पर उनकी क्वालिटी और ये जो सीलिंग फिल्म है इसकी क्वालिटी में बहुत डिफरेंस है। ये आपको लगभग छः सौ रुपये का एक रोल पड़ता है। और एंटी फॉग का जो मतलब है वो आप आगे अभी इस फ़ोटो में समझ जाओगे, जो फ़ोटो आपको स्क्रीन पर दिख रही है। कई बार दोस्तों मशरूम का कलर इस तरह का हो जाता है, तो उसका मेन कारण होता है आपका सही से सीलिंग फिल्म का ना होना। आपकी अगर सही क्वालिटी की फिल्म नहीं है तो इस तरह की दिक्कतें आती हैं। दोस्तों ये जो हमारी एक फिल्म है इससे लगभग 100 किलो मशरूम पैक हो जाती है, लगभग 500 पैकेट प्लस माइनस 10, वो डिपेंड करता है आदमी आदमी की स्किल के ऊपर। और ये जो फिल्म है अगर हम इससे ऑन एन एवरेज 500 पैकेट भी अगर करते हैं पैक तो 600 रुपये की ये रोल पड़ता है। उसके हिसाब से ये लगभग हमें एक पॉइंट दो पैसा एक उसकी कीमत पड़ती है। ये दोस्तों देखिए हमारे पास दो पेटियां रखी हुई हैं, तो एक पॉइंट दो पैसा के हिसाब से अगर हम बात करें तो जो हमारा एक पीस है उसको पैक करने में जो टोटल कॉस्ट हमारी आती है, एक पीस को टोटल पैक करने में कॉस्ट लगभग हमारी दो रुपये के करीब आती है। ऐसे ही हमारे एक किलो में दस पैकेट हो, वो पाँच पैकेट होते हैं, तो दस रुपये की packing cost आ जाती है हमारी मटेरियल मटेरियल की। अपनी लेबर उसके बाद अलग है, वो अलग से बात करने का अलग विषय है, पर अगर हम रॉ मटेरियल की ही कॉस्ट लगाएं तो इतना आ जाता है। तो दोस्तों अभी अगर आपको जो अपने मशरूम के अंदर कंप्लेंट से बचना है, जो आपको फ़ोटोज़ में जैसे कि पीछे वीडियो में देखा आपने, इस तरह की अगर दिक्कतें आती हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप सही सीलिंग फिल्म का चुनाव करें और अपने प्रोडक्ट के लिए सही से सही रेट लें। आशा है आप वीडियो में दी गई जानकारी समझ पाए होंगे। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।